दोस्तों, इंग्लैंड की धरती से शुरू हुआ T20 क्रिकेट धीरे धीरे सब जगह लोकप्रिय हो चला है। भारत में भी दर्शक इसे काफ़ी पसंद करते हैं। भारतीय टीम ने इसे अन्य देशों से बाद में खेलना शुरू किया था, लेकिन पहले ही मैच में जीत के बाद अगले ही वर्ष T20 वर्ल्ड कप पर कब्जा जमाया था। पहली बार भारतीय टीम ने T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट दिसंबर 2006 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ वंडर्स के मैदान पर खेला था। इस दौरान कई भारतीय खिलाड़ी ऐसे रहे जिन्होंने अपना पहला वनडे मैच तो खेल लिया, लेकिन उसके बाद वे कभी भी भारतीय टीम के लिए T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट नहीं खेल पाए। तो चलिए जानते हैं तीन ऐसे ही भारतीय खिलाड़ियों के बारे में। दिनेश मोंगिया, दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ भारत का पहला T20 दिनेश मोंगिया का डेब्यू T20 अंतर्राष्ट्रीय मैच था। इस मुकाबले में उन्होंने 45 गेंद खेलकर 38 रन बनाए थे। इसमें चार चौके और एक छक्का भी शामिल था। वे चार्ल्स लैंगवेल्ट की गेंद पर रॉबिन पीटरसन के हाथों कैच आउट हुए। इसके बाद उन्हें कभी भारतीय टीम में T20 मैचों में मौका नहीं मिल पाया। इसके बाद वे विवादित T20 लीग आईसीएल से भी जुड़े और टीम में नहीं आए। मोंगिया को आईपीएल में भी खेलने का मौका कभी नहीं मिला। इस तरह से उनका डेब्यू T20 मैच आखिरी मैच साबित हुआ। साल 2019 में उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कह दिया था। सचिन तेंदुलकर, क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ भारत के पहले T20 अंतर्राष्ट्रीय मैच में शिरकत की थी। बल्लेबाजी के दौरान उन्होंने 12 गेंदों में 10 रन बनाए और चार्ल्स लैंगवेट की गेंद पर आउट हुए। इस मैच में उन्होंने गेंदबाजी भी की। 2.3 ओवर की गेंदबाजी में उन्होंने 12 रन दिए और जस्टिन कैंप का विकेट चटकाया। इसके बाद वे फिर कभी भारतीय टीम के लिए T20 अंतर्राष्ट्रीय नहीं खेल पाए। राहुल द्रविड़, भारतीय टीम की दीवार माने जाने वाले राहुल द्रविड़ ने भारत के लिए 31 अगस्त 2011 को T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू किया। इंग्लैंड के खिलाफ मैनचेस्टर में भारत को इस मुकाबले में छह विकेट से हार का सामना करना पड़ा था। राहुल द्रविड़ ने इसमें ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए 21 गेंदों में 31 रन बनाए और समित पटेल को एक ओवर में लगातार तीन छक्के जड़े। ये मैच द्रविड़ के T20 करियर का अंतिम मैच भी साबित हुआ, क्योंकि वह फिर T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में कभी नहीं खेल पाए।